राम राम जी। एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, बहुत बड़ी खुशखबरी है। जिनका भी सीईटी का सर्टिफिकेट के ऊपर क्वालिफाइंग लिख रखा है, यानी जो पास हो गए हैं, जिनका अड़तीस और साढ़े सैंतालीस नंबर आ रहे हैं, जी हाँ, उन सभी को मौका मिल सकता है सेकंड पेपर देने का। हरियाणा सरकार का रुख बेहद नरम है इसके प्रति, क्योंकि सरकार का मुखपत्र कह लीजिए, एचएसएससी का मुखपत्र कह लीजिए, दैनिक सवेरा के अंदर एक खबर है, अगर आपने देखी हो तो ध्यान गया हो तो। ग्रुप सी के पदों का विज्ञापन दो सप्ताह के भीतर संभव, सभी सीईटी पास को आवेदन का अवसर देंगे। ठीक है, यानी फार्म भरने का मौका, जिस जो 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 पास बंदे सबने फार्म भरने का मौका दिया जाएगा। अब मैं यह बात क्यों कह रहा हूं कि सरकार का रुख नरम, आप सभी को पता है। सवेरा डॉक्टर सुरेंद्र धीमान जी हैं, जो लिंक उनके अच्छे हैं, उनको सारी खबर जो है पहले से पता हो जाती है, सरकार अच्छी तरह से उनको बताने का काम करती है। देखिए, सीईटी पात्रता परीक्षा बनाने के लिए अब हाई कोर्ट पर ही निर्भर। मैंने पहले भी जिक्र किया था, जब मैं भारत भूषण भारती सीएम साहब के पॉलिटिकल एडवाइजर से मिला था, तब उन्होंने कहा था कि सरकार के हाथ इस मामले में बंध चुके हैं। मतलब कि सरकार ने नोटिफिकेशन डाल दिया, अब सरकार कोर्ट में जाके मान लिया यूं कहोगी कि भाई नहीं हमने तो यो इसको दस गुना करो, तो फिर वो कहोगे तो गलत है मामला, भाई हमने चार गुना बना रखे, इसका मतलब तेरा कानून गलत था यो, इसका मतलब क्या है बस सीईटी हमारा पेपर दोबारा लेना पड़ सका, कैंसिल हो सका है। इसलिए अब ये मामला कोर्ट के ऊपर डिपेंड है। पढ़ के सुना दूं हमने, मुहिम चलाई थी वह पात्रता जिला मुख्यालय के ऊपर ज्ञापन भी दिए थे, मनोहर लाल के सामने मांग भी रखी थी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ कर दिया था चार गुना को ही बुलाया जाएगा। अब दैनिक सवेरा को जानकारी मिली कि हाईकोर्ट में हरियाणा सरकार सख्त स्टैंड नहीं रखेगी, यानी अगर हाईकोर्ट प्रदेश सरकार से पूछेगा कि क्या पात्रता परीक्षा बनाने में कोई आपत्ति है तो प्रदेश सरकार हाईकोर्ट पर छोड़ देगी। इसलिए अब निगाहें हाईकोर्ट के ऊपर है और कोर्ट इस मामले में बिल्कुल कह चुका है कि पात्रता परीक्षा बनाने में क्या दिक्कत है। और अब जो आंकड़ा आया है कि तीन लाख सत्तावन हजार बालका ने पास करा, वो आंकड़ा भी अपना हक में है। इसका मतलब क्या है कि क्वालिफाई अब होने के पूरे पहले चांस कम थे तो चांस बढ़ चुके हैं। मैं मेरे बिहाफ पे नहीं कह रहा, मैं दैनिक सवेरा के बिहाफ पे कह रहा हूं, इनको जानकारी मिली है क्योंकि इनके सूत्र बहुत ऊंचे लेवल के हैं, तो उस हिसाब से कह रहा हूं कि बिल्कुल कोर्ट में स्टैंड इनका नरम रहेगा। और इक्कीस फरवरी को हमने खुशखबरी मिल सका है।